सेंट्रल विस्टा परियोजना पर लगातार सवाल उठ रहे हैं और लगातार विपक्ष भी इसको लेकर हमलावर है। इस बीच केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। दरअसल अब कोई भी व्यक्ति इंडिया गेट या उसके आसपास फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी नहीं कर पाएगा और इसको लेकर केंद्र सरकार की लगातार सोशल मीडिया पर आलोचना हो रही है और राहुल गांधी भी सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को लेकर आए दिन ट्वीट कर कर हमलावर हो रहे हैं।
सेंट्रल विस्टा पुनर्निर्माण परियोजना को लेकर आलोचना के बीच केंद्रीय लोक निर्माण विभाग यानी कि सीपीडब्ल्यूडी ने इंडिया गेट के पास निर्माण स्थल पर फोटोग्राफी और वीडियो रिकॉर्डिंग को प्रतिबंधित कर दिया है। सेंट्रल विस्टा एवेन्यू के पुनर्निर्माण स्थल पर साइन बोर्ड लगाए गए हैं, जिसमें यह साफ लिखा गया है कि फोटोग्राफी और वीडियो रिकॉर्डिंग निषेध है। परियोजना को क्रियान्वित करने वाले सीपीडब्ल्यूडी के एक अधिकारी ने संपर्क करने पर इस पर कोई टिप्पणी नहीं की। गौरतलब है कि कोविड 19 महामारी के बीच सेंट्रल विस्टा पुनर्निर्माण परियोजना को क्रियान्वित करने को लेकर सरकार को विपक्ष की ओर से आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है।
देश में लगाई जा रही कोविशील्ड वैक्सीन की प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया गया है। दरअसल अब देश में कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज 12 से 16 हफ्तों के अंतराल के बाद लगाई जाएगी। गौरतलब है कि टीकाकरण को लेकर बनाए गए समूह ने सिफारिश की थी कि कोविशील्ड वैक्सीन की दो डोज के बीच में जो अंतराल है उसे 12 से 16 हफ्ते यानी कि 3 से 4 महीने किया जाए, जिसे सरकार ने मान लिया है। ये फैसला इस ऐसे वक्त में लिया गया जब विदेश में की गई एक स्टडी में ऐसा दावा किया गया है कि अगर वैक्सीन की दो डोज के बीच में अंतराल को बढ़ा दिया जाए तो मौत का आंकड़ा कम हो रहा है। इसके साथ ही देश में जारी वैक्सीन की किल्लत में भी कहीं ना कहीं इस फैसले से कमी आएगी।
तो देश में कोविशील्ड वैक्सीन के दो डोज के बीच अंतराल को बढ़ा दिया गया है। दरअसल सरकार के पैनल राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार समूह एनटीएजीआई ने यह सिफारिश की थी, जिसे सरकार ने स्वीकार कर लिया है। अब देश में कोविशील्ड की दो खुराक के बीच 12 से 16 हफ्तों का गैप रहेगा, जो पहले 6 से 8 हफ्ते था। हालांकि कोवैक्सीन की प्रक्रिया पहले की तरह रहेगी। इसके साथ ही एनटीएजीआई ने सुझाव दिया है कि कोरोना पॉजिटिव हुए लोगों को रिकवरी के 6 महीने बाद वैक्सीन लगाई जाए। एनटीएजीआई ने यह भी सुझाव दिया है कि गर्भवती महिलाओं को किसी भी कोरोना वैक्सीन लेने का विकल्प दिया जा सकता है और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को प्रसव के बाद किसी भी समय टीका लगाया जा सकता है। इसके साथ ही एनटीएजीआई ने यह भी कहा है कि संक्रमितों को रिकवरी के लिए 6 महीने बाद तक कोरोना टीकाकरण से बचना चाहिए।
पिछले एक महीने की बात करें तो रिकॉर्ड तोड़ कोरोना के जो मामले हैं वो महाराष्ट्र में नजर आए। अब महाराष्ट्र में दो मरतबा लॉकडाउन लगाया गया है। लॉकडाउन का नाम दिया गया है break the chain. Break the chain का जो सिलसिला है वो लगातार महाराष्ट्र में जारी है और जो कोरोना के जो केसेस है वो कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में कम नजर आ रहे हैं। मुंबई के अंदर जो हालात है पिछले चार दिनों से काफ़ी सुधरी है और महाराष्ट्र के अंदर भी तमाम जो, जो पेशेंट्स है उनकी जो तादाद है वो कम होती जा रही है, जिसके मद्देनजर जो महाराष्ट्र सरकार है उन्होंने ब्रेक the chain का जो सिलसिला है वो लगातार जारी रखा है। जो 15 तारीख को जो लॉकडाउन था वो खत्म होने वाला था, उसे कहीं ना कहीं आगे बढ़ा दिया गया है और ये जो लॉकडाउन है मुंबई और महाराष्ट्र के अंदर तकरीबन 1 जून तक का ये लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है।
Corona Virus की दूसरी लहर के कहर के बीच महाराष्ट्र में लॉकडाउन को 15 दिन के लिए बढ़ा दिया गया है। अब 1 जून 2021 सुबह 7 बजे तक पाबंदी लागू रहेगी। महाराष्ट्र में अब किसी भी ट्रांसपोर्ट मोड से प्रवेश करने के लिए आरटीपीसीआर की 48 घंटे पहले की नेगेटिव रिपोर्ट जरूरी होगी। आपको बता दें कि देश में महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। मौत के मामले भी महाराष्ट्र में ही सबसे ज्यादा सामने आ रहे हैं। गाइडलाइंस के मुताबिक मालवाहनों के वाहनों में 2 से ज्यादा लोगों को यात्रा करने की अनुमति नहीं होगी। अगर मालवाहक महाराष्ट्र के बाहर से आ रहे हैं तो उन्हें संक्रमित न होने की पुष्टि करने वाले आरटीपीसीआर रिपोर्ट दिखानी होगी, जो राज्य में आने से 48 घंटे पहले जारी की गई हो और 7 दिन तक ही ये मान्य होगी।
देश में कोरोना के मामले भले ही कम हो रहे हों, लेकिन कहर लगातार जारी है। इस बीच राज्यों द्वारा सख्ती पहले से ही बढ़ती जा रही है। बिहार सरकार ने ऐसे में 10 दिनों का लॉकडाउन और आगे बढ़ाने का फैसला किया है। बिहार में लॉकडाउन 15 मई को खत्म हो रहा था, जिसे अब 25 मई तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि लॉकडाउन का प्रभाव सकारात्मक दिख रहा है और इसी के मद्देनजर लॉकडाउन को आगे बढ़ाया गया है। आपको साथ ही बता दें कि इस बार लॉकडाउन में पहले से ज्यादा सख्ती देखने को मिलेगी।
बिहार में Corona Virus की चैन तोड़ने के लिए नीतीश कुमार सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने 25 मई तक लॉकडाउन बढ़ा दिया है। इससे पहले राज्य में 5 मई से 15 मई तक लॉकडाउन लगाया गया था। अब इसे 10 दिनों के लिए बढ़ाया गया है। इसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दी। उन्होंने ट्वीट कर बताया कि राज्य में 25 मई तक लॉकडाउन बढ़ाया गया है। बिहार सरकार ने पटना हाईकोर्ट से मिली फटकार के बाद राज्य में 5 मई से 15 मई तक लॉकडाउन लगाया था। इसकी मियाद शनिवार को खत्म हो रही थी। अब सरकार ने इसे 10 और दिनों के लिए बढ़ा दिया है। राज्य में कोरोना के केस घटने शुरू हो गए हैं, मगर रोजाना 10,000 के आसपास पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं और इसी वजह से सरकार ने लॉकडाउन को आगे बढ़ाने का फैसला लिया है।
भारत में अब दो साल से 18 वर्ष के ऊपर वाले बच्चों पर भी भारत बायोटेक की कोवैक्सीन का ट्रायल होगा। डीजीसीआई ने दो साल से 18 वर्ष तक के आयु वाले लोगों पर कोवैक्सीन के दूसरे और तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल को मंजूरी दे दी है। भारत बायोटेक कोवैक्सीन का 525 स्वस्थ वॉलंटियर्स पर ट्रायल करेगा और इसके साथ ही दो साल से 18 वर्ष तक के बच्चों पर होने वाले ट्रायल इसलिए मंजूर किया गया है क्योंकि Corona Virus का जो तीसरा लहर आएगा उसमें आशंका ये जताई जा रही है कि इस पर बच्चों पर ज़्यादा असर पड़ता हुआ नजर आएगा।
Drug controller general of India ने कोवैक्सीन के 2 साल से 18 साल आयु वर्ग के लोगों पर ट्रायल को अब मंजूरी दे दी है। भारत बायोटेक के प्रस्ताव पर एक्सपर्ट कमेटी ने मंगलवार को ट्रायल की सिफारिश की थी। कंपनी 525 वॉलंटियर्स पर अपनी वैक्सीन का फेज 2 और 3 ट्रायल करेगी। सूत्रों के मुताबिक ये ट्रायल दिल्ली के और पटना के एम्स के अलावा कुछ दूसरे मेडिकल संस्थानों पर भी चलेगा। वॉलंटियर्स मिल जाने के बाद अगर कंपनी अगले हफ्ते से भी ट्रायल शुरू करती है तो जुलाई तक ट्रायल पूरा होने की संभावना है। इसके बाद डेटा को रेगुलेट के सामने रखा जाएगा। सब कुछ ठीक रहा तो अंतरिम नतीजों के आधार पर अगस्त या फिर सितंबर में वैक्सीन को बच्चों के लिए इमरजेंसी यूज को मंजूरी दी जा सकती है।
कोरोना की दूसरी मारक लहर से जूझ रहे भारत को विदेशों से राहत सामग्री की खेप लाकर मदद पहुंचाने के अभियान में भारतीय वायुसेना दिन रात जुटी हुई है। इसी क्रम में आज भारतीय वायुसेना के सी सत्रह विमान ने बेल्जियम से कुल करीब 30 टन राहत सामग्री को भारत पहुंचाया है। इस राहत सामग्री की खास बात यह है कि इसमें जरूरी मेडिकल सप्लाई के अलावा चार बड़े ऑक्सीजन कंटेनर्स को भी वायुसेना का सी सत्रह विमान भारत लेकर आया है। अब इस राहत सामग्री को बड़े पैमाने पर कोरोना से जूझ रहे मरीजों के इलाज में उपयोग किया जाएगा। वहीं दूसरी ओर सरकार के स्तर पर देखें तो रक्षा मंत्रालय और शीर्ष सेनाओं के जो अधिकारी हैं उनके द्वारा लगातार इस राहत सामग्री के वितरण को लेकर निगरानी की जा रही है, जिससे इस राहत सामग्री का तुरंत जरूरतमंद राज्यों को वितरण किया जा सके।
कोविड 19 के खिलाफ जारी जंग में भारतीय वायुसेना ने भी पूरा दम लगाया हुआ है। भारत में मेडिकल सप्लाई के लिए भारतीय वायुसेना अपनी भागीदारी लगातार सुनिश्चित कर रही है। भारतीय वायुसेना का एक सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर विमान ओस्टैंड से क्रिटिकल लाइफ सपोर्ट इक्विपमेंट लेकर हिंडन एयरबेस पर वापस लौटा। लगातार 11 घंटे की उड़ान के बाद ग्लोब मास्टर ने 30 टन मेडिकल सप्लाई भारत के लिए की। इसमें 4 ऑक्सीजन कंटेनर्स शामिल हैं।
HARYANA में कोरोना के बढ़ते मामलों और मौतों की संख्या में होते इजाफे के बीच मुख्यमंत्री मनोहर लाल एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल की ओर से बैठक दर बैठकें की जा रही हैं। अब तमाम जिलों के उपायुक्तों के साथ उन्होंने बैठक की। इस दौरान मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने उपायुक्तों से अस्पतालों में हालात के बारे में जानकारी ली। इसके बाद मुख्यमंत्री मनोहर लाल की ओर से एक डिजिटल तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने साफ तौर पर कहा है कि अब सरकार का फोकस शहरों के साथ-साथ ग्रामीण क्षेत्रों में भी रहने वाला है, क्योंकि कोरोना अब ग्रामीण क्षेत्रों में भी लगातार अपने पैर पसार रहा है, जो कि एक चिंता का विषय है और इसीलिए सरकार अब शहरों के साथ-साथ ग्रामीण क्षेत्रों में भी अपना फोकस बढ़ाने वाली है।
तो कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच HARYANA के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर तैयारियों को लेकर जानकारी दी। सीएम ने कहा कि प्रदेश में कोरोना का ग्राफ अब कम हो रहा है, प्रदेश में कम आंकड़े सामने आ रहे हैं और मेडिकल सुविधाएं पर्याप्त हैं। सीएम ने कहा कि इस दौरान हम सबको जितनी ज्यादा मदद हो सके एक दूसरे की करनी चाहिए। साथ ही सरकार भी प्रदेश में गरीबों की मदद करने में युद्ध स्तर पर लगी हुई है। साथ ही सीएम ने कहा कि हम प्रदेश में वैक्सीनेशन प्रोग्राम को भी बहुत तेजी से आगे बढ़ा रहे हैं।
आज एक लाख सात हजार।
HARYANA में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच HARYANA सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। कोरोना महामारी को रोकने के लिए HARYANA सरकार लगातार उठा रही है कदम। HARYANA के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने ट्वीट करते हुए जानकारी दी, प्रदेश सरकार कोरोना वैक्सीन खरीदने के लिए ग्लोबल टेंडर जारी करेगी ताकि राज्य में 18 साल से ऊपर वाले तमाम लोगों को जल्द से जल्द टीकाकरण किया जा सके। ग्लोबल टेंडर एक प्रक्रिया है, दुनिया भर में जो कंपनियां वैक्सीन बना रही हैं उन्हें यह टेंडर जारी होता है। राज्य अपने संबंधित विभाग की वेबसाइट पर इस टेंडर को जारी करती हैं। इस टेंडर के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां जो कोरोना की वैक्सीन बना रही हैं उनको आमंत्रित किया जाएगा और जो कंपनी सबसे किफ़ायती होगी उसे ही आपूर्ति का ठेका दिया जाएगा। आपको बता दें कि भारत में अलग-अलग राज्यों ने ग्लोबल टेंडर का आह्वान किया है। इस टेंडर के तहत अलग-अलग कंपनियां जो कि वैक्सीन बना रही हैं, जिसमें स्पुतनिक वी वैक्सीन रूस की वैक्सीन है, इसके साथ-साथ Moderna, Pfizer, Johnson and Johnson भी शामिल हो सकती हैं।
कोरोना महामारी के खिलाफ जंग में HARYANA सरकार जी जान से जुटी है। HARYANA में 18 प्लस लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए HARYANA सरकार अब बड़ा कदम उठाने जा रही है। देश में ऑक्सीजन दवाओं की कमी के बाद अब वैक्सीन की कमी की खबरों के बीच HARYANA सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। HARYANA के गृहमंत्री अनिल विज ने यह बताया कि HARYANA में 18 साल से ऊपर के सभी नागरिकों को फ्री वैक्सीन लगवाने के लिए ग्लोबल टेंडर लगाने जा रहे हैं। विज ने बताया कि कोरोना के खिलाफ मजबूत सुरक्षा चक्र बनाने के लिए वैक्सीनेशन बहुत जरूरी है और इसलिए सरकार को विश्व में कहीं भी वैक्सीन मिलेगी तो सरकार जल्द से जल्द लाकर अपने नागरिकों को लगाएगी।
Corona Virus का नया वेरिएंट युवाओं और बच्चों को ज़्यादा संक्रमित कर रहा है, जिसके चलते चंडीगढ़ प्रशासन ने भी अब अपनी तैयारी Corona Virus के थर्ड वेव से लड़ने की शुरू कर दी है। चंडीगढ़ प्रशासन की तरफ से केंद्र सरकार से ईएसआई अस्पताल की मांग की गई थी, जिसको केंद्र सरकार द्वारा स्वीकार कर लिया गया है। अब चंडीगढ़ प्रशासन की तरफ से भी ईएसआई अस्पताल को टेक ओवर कर लिया गया है, क्योंकि इस अस्पताल में पीडियाट्रिक विंग है जहां पर बच्चों का इलाज किया जा सकेगा।
यूटी प्रशासन के आग्रह पर केंद्र सरकार ने ईएसआई अस्पताल को उन्हें सौंपने की मंजूरी दे दी है। यह अस्पताल अब यूटी प्रशासन ने टेक ओवर किया है। अस्पताल में पीडियाट्रिक विंग्स होने की वजह से इसे कोरोना पीड़ित बच्चों के ट्रीटमेंट के लिए रखा जाएगा। प्रशासक वीपी सिंह बदनौर ने कहा कि कोरोना का नया वेरिएंट युवाओं को भी संक्रमित कर रहा है। इसको देखते हुए प्रशासन को ऐसे एक्सक्लूसिव वार्ड को चिन्हित करने के आदेश दिए गए थे जहां युवाओं का इलाज हो सके।
आज बास तहसील के गांव बडाला में चिकित्सा अधिकारियों ने स्वास्थ्य केंद्र पर छापेमारी की है और इस छापेमारी में एक स्वास्थ्यकर्मी ही मौके पर हाजिर मिली है, बाकी दो स्वास्थ्यकर्मी नदारद पाए गए हैं और अधिकारियों ने इसके लिए उन्हें चेतावनी भी दी है। ग्रामीण बार-बार इस बात को लेकर शिकायत करते रहते हैं कि इस गांव में स्वास्थ्य कर्मियों के बीच तनातनी का माहौल रहता है और इस आपसी खींचतान की वजह से ग्रामीणों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है।
हांसी के गांव बड़ाला स्थित उप स्वास्थ्य केंद्र पर चिकित्सा अधिकारियों ने छापेमारी की। इस दौरान तीन में से दो स्वास्थ्यकर्मी नदारत मिले। आपको बता दें कि बड़ाला गांव के स्वास्थ्यकर्मियों में पिछले काफी समय से आपसी खींचतान चल रही है, जिसका खामियाजा ग्रामीणों को भुगतना पड़ रहा है। तो हांसी में बड़ाला के उप स्वास्थ्य केंद्र पर छापेमारी की गई। चिकित्सा अधिकारियों ने रेड मारी और जिस रेड के बाद यह बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि किस तरह से मनमानी इन तमाम उप स्वास्थ्य केंद्रों पर चल रही है।
जिले में पिछले दिनों से लगातार कोरोना का कहर जारी था। अगर शहरी बात करें तो ये कोरोना जो है पूरी तरीके से शहरी लोगों में व्याप्त था। आज यहाँ बहुत बड़ी संख्या में लोगों की मौत भी हुई, लेकिन अब धीरे-धीरे ये शहरी क्षेत्रों को छोड़कर जो है लगातार ग्रामीण क्षेत्रों में अपने पांव पसार रहा है। जिले का ऐसा ही कोई गांव होगा जिसमें कोरोना संक्रमित केस ना मिला हुआ हो। अगर बात करें तो लगातार बढ़ते इन केसों को मद्देनजर प्रशासन भी लगातार गंभीर हो रहा है। अगर पिछले दिन की बात करें तो प्रशासन ने जो पांच गांवों में चौदह घरों का सर्वे कराया था, जहां सर्वे के दौरान यह सामने आया कि वहां 24 कोरोना के संक्रमित मरीज वहां मिले हैं और 316 लोग खांसी, जुकाम तथा बुखार से पीड़ित हैं।